इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई का उपयोग करने से पहले अपने डॉक्टर से जरूर पूछें। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवाई का उपयोग करते हैं और आपको कोई साइड इफेक्ट होता है तो उसमें हमारी कोई जिम्मेदारी नहीं होगी।
LDD Bioscience Caladium Seguinum Dilution एक प्रभावी होम्योपैथिक उपचार है जो पुरुष जननांग अंगों पर उल्लेखनीय प्रभाव डाल सकता है। ये पुरुषों में यौन विकारों के लिए प्रभावी हो सकता है। ये रात्रिकालीन उत्सर्जन के मामले में उपयोगी हो सकता है। अस्थमा और तपेदिक के कारण सांस लेने में कठिनाई जैसे फेफड़ों के विकारों से भी इस दवा का उपयोग किया जाता है। चलिए जानते हैं इसके कुछ फायदों के बारे में। एक, मुख्य रूप से पुरुषों में प्रजनन स्वास्थ्य और फेफड़ों के विकारों में सुधार के लिए उपयोग किया जाता है। दो, पुरुषों में दर्दनाक सिरदर्द और थकावट के लिए प्रभावी रूप से। तीन, इसका उपयोग पेट दर्द और ऐंठन के साथ साथ मतली और अपच से राहत के लिए किया जा सकता है। चार, ग्रंथियों की सूजन को कम करता है और जननांगों की खुजली से राहत देता है। पाँच, गर्भवती महिलाओं में गर्भाशय में दर्द के साथ साथ योनि और योनि की खुजली से राहत मिलती है। छह, छाती में दबाव और जमाव के साथ साथ श्वास संबंधी विकारों से भी राहत मिलती है। सात, ये भारी पसीने और पसीने को कम करने में भी संकेत दिया गया है।
वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को जरूर लाइक करें। साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को ऑल नोटिफिकेशन पर सेट करें।